Hello friends, welcome to the Chitra science hub. हमारा आज का टॉपिक है MECHANISM OF POLYMERIZATION. तो जो पॉलीमराइजेशन होता है, होता क्या है पॉलीमराइजेशन हमारा, इसमें जो है मोनोमर्स आपके जुड़ जुड़ के जो है पॉलीमर्स बनाते हैं। इस प्रोसेस को हमने कहा पॉलीमराइजेशन। तो पॉलीमराइजेशन हमारा दो तरह का होता है, एक एडिशन पॉलीमराइजेशन और एक कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। तो जो एडिशन पॉलीमराइजेशन है वो क्या है, इसमें जो है पॉलीमर्स की सिंथेसिस जो होती है वो मोनोमर्स के सेल्फ एडिशन से होती है और कोई इसमें जो है दूसरा मॉलिक्यूल आपका का दूसरा कोई मॉलिक्यूल हमें बाय प्रोडक्ट के फॉर्म में नहीं मिलता। जैसे कि एग्जाम्पल है, हमारे बहुत सारे इथाइलिन के मॉलिक्यूल ने जो है मोनोमर्स ने मिलके क्या बनाया, पॉलीइथाइलिन। अभी जो हमारा एडिशन पॉलीमराइजेशन है, ये, ये जो है हमारा, ये दो तरीके से हम एडिशन पॉलीमराइजेशन कर सकते हैं, एक फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से और एक आयनिक। आयनिक भी फर्दर हमारा दो तरह का है, एक एनायनिक और एक कटायनिक। अब फ्री रेडिकल मैकेनिज्म क्या है, ये हमारा फ्री जिस ये फ्री रेडिकल से इनिशिएट होता है और ये हमारा तीन स्टेप्स में चलता है, पहला इनिशिएशन, फिर आपका प्रोपागेशन और फिर टर्मिनेशन। अब जो फर्स्ट स्टेप है इनिशिएशन, ये भी हमारा दो स्टेप में होता है। पहले स्टेप में हमारा क्या होता है, इनिशिएटर का डिकम्पोजिशन होता है और उससे क्या बनते हैं हमारे फ्री रेडिकल्स। और इसमें जनरली जो फ्री रेडिकल यूज होता है वो होता है बेंजोइल पेरोक्साइड। अब सेकंड स्टेप में क्या होगा, ये फ्री रेडिकल जो है हमारा मोनोमर के ऊपर अटैक करके इनिशिएटिंग स्पीशीज बनाएगी। अब प्रोपागेशन के स्टेप में क्या है, ये जो हमारी इनिशिएटिंग जो हमारी यूनिट बनी है इसके साथ फ्रेश मोनोमर यूनिट जुड़ती रहेंगी और हमारी जो है चेन प्रोपागेट होती रहेगी। अब जो रिएक्शन है वो हमारा रुकेगा कैसे, वो रिएक्शन के रुकने के तीन तरीके हैं हमारे, एक तो कॉम्बिनेशन, एक डिस्प्रोपोर्शनेशन और एक चेन ट्रांसफर। अब हमारा जो फर्स्ट है कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशन में क्या है, दो ग्रोइंग चेन जो है वो आपस में जुड़ जाती हैं और हमारा रिएक्शन रुक जाता है। डिस्प्रोपोर्शनेशन में क्या है, हमारा मोनोमर जो है अपना जो है दोनों में डिस्प्रोपोर्शन हो जाता है, एक अपना प्रोटॉन दूसरे को दे देता है, तो उसमें हमारा क्या है, ये जो है एक एल्कीन बन जाती है और एक हमारा एल्केन मॉलिक्यूल बन जाता है। ये जो है इसमें ये सी एच है, C H double bond C H two, तो एक एल्केन बन जाता है, एक हमारा एल्कीन बन जाता है। तीसरा तरीका, तीसरा क्या है, जो है अपना जो हमारी ग्रोइंग पॉलीमर चेन है ये अपना इनिशिएशन जो हमारा जो इसका जो फ्री रेडिकल साइट है वो किसी दूसरे को ट्रांसफर कर देता है। जैसे सोलवेंट को किया तो सोलवेंट से इसने एक प्रोटॉन लेके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया और अपना फ्री रेडिकल साइट जो है वो सोलवेंट को ट्रांसफर कर दिया। ये हो गया हमारा चेन ट्रांसफर।
दूसरा मैकेनिज्म है आयनिक मैकेनिज्म। आयनिक मैकेनिज्म भी जैसे हमने अभी अभी देखा दो तरह का होता है, एक एनायनिक और कैटायनिक। जो हमारा जो एनायन से हमारा इनिशिएट होता है, मतलब जिसमें हमारा एनायन बनता है, जिन जिसमें हमारा इनिशिएशन स्टेप में एनायन बनता है, जो है कार्बेनियन बनता है, उसे हमने कहा एनायनिक, और जिसमें हमारा जो है कार्बोकैटायन बनेगा वो हो गया हमारा कैटायनिक। तो ये भी हमारा तीन स्टेप्स में होता है। पहला वही इनिशिएशन, फिर प्रोपागेशन और फिर टर्मिनेशन। जो इसमें इनिशिएटर्स जनरली यूज्ड होते हैं वो क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग बेसिस होते हैं। स्ट्रॉन्ग बेसिस जैसे ऑर्गेनो अल्कली कंपाउंड, जैसे एनब्यूटाइल लिथियम, इथाइल सोडियम, ये जनरली हमारे क्या काम करते हैं, इसमें इनिशिएटर की तरह यूज होते हैं। तो इनिशिएटर जो है हमारा मोनोमर के ऊपर अटैक करके इनिशिएटिंग यूनिट बनाएगा। और इसमें जो है हमारा ये हमने मोनोमर लिया, तो इसमें जो मोनोमर हम इस तरह का लेते हैं जिसके पास एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप हो। क्यों हो इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप? क्योंकि ये हमारा ये जो इनिशिएटिंग यूनिट बनेगी, चूंकि यहाँ नेगेटिव का साइन है, नेगेटिव का साइन क्या शो कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन्स जो है उसके पास ज़्यादा मात्रा में है। अब इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप लगने से सिस्टम स्टेबलाइज हो जाएगा। अब प्रोपागेशन के स्टेप में क्या होगा, हमारा फर्दर फ्रेश मोनोमर उसके साथ जुड़ता रहेगा और रिएक्शन प्रोपागेट होता रहेगा। अब टर्मिनेशन में क्या होगा हमारा, वो एक वाटर मॉलिक्यूल से एक प्रोटॉन लेके जो है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करके ये पॉलीमर की चेन अलग हो जाएगी और एल आई ओ एच जो है हमारा जो है बाई प्रोडक्ट के फॉर्म में मिल जाएगा। नेक्स्ट है कैटायनिक मैकेनिज्म। ये हमारा प्रोसीड अप होता है through the formation of the carbocation. इसमें हमारा जो है इनिशिएशन स्टेप में कार्बोकैटायन बनता है और इसमें जनरली जो होते हैं स्ट्रॉन्ग लुईस एसिड जो होते हैं वो हमारे इनिशिएटर की तरह काम करते हैं, जैसे B F three, A L C L three etcetera. इनमें हमें को कैटलिस्ट की भी रिक्वायरमेंट होती है, जैसे वाटर। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, कैटलिस्ट और को कैटलिस्ट मिलके जो है हमारा ये इनिशिएटर बनाते हैं। ये हमारा इनिशिएटर मोनोमर के ऊपर अटैक करके इनिशिएटिंग यूनिट बनाता है। इसमें जो एक्स होता है वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होता है। क्यों होता है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप? क्योंकि प्लस का साइन क्या शो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी। तो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगने से ये हमारा सिस्टम स्टेबल हो जाएगा। अब प्रोपागेशन के स्टेप में फर्दर फ्रेश मोनोमर उसके साथ एडअप होते रहेंगे और रिएक्शन जो है हमारा प्रोपागेट होता रहेगा। अब जो रिएक्शन का टर्मिनेशन स्टेप है, रिएक्शन टर्मिनेट कैसे होता है कि आपका donation of a proton to a counter ion by growing polymer chain. Polymer chain अपना एक प्रोटॉन जो है वो काउंटर आयन को डोनेट कर देगी, तो हमारा इसमें क्या है, कैटलिस्ट और को कैटलिस्ट दोनों से रीजनरेट हो जाएंगे। अब दूसरा प्रोसेस है कि जो हमारा काउंटर आयन है और जो प्रोपागेटिंग हमारी चेन है उनके बीच में जो हमारा ये कार्बोनियम आयन बन रहा है और ये काउंटर आयन, इनके बीच में कोवलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाता है, बॉन्ड बन जाता है इनके बीच में और कैटलिस्ट जो है हमारा बाहर हो जाता है। तो इन दो तरीके से हमारा रिएक्शन रुक जाता है। इसमें जो है कैटलिस्ट जो है हमारा एनायनिक और फ्री रेडिकल में जो है हमारा दोबारा से रीजनरेट नहीं होता, लेकिन ये इसमें एक डिफरेंस है कैटायनिक पॉलीमराइजेशन में कि इसमें हमारा जो कैटलिस्ट है वो फिर से रीजनरेट हो जाता है। अब जो दूसरे तरह का हमारा पॉलीमराइजेशन है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, वो क्या है? Condensation polymerization is brought about by monomers containing two or more reactive functional group. तो ये कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन उन मोनोमर उनमें उनमें होता है हमारा जिन मोनोमर्स के पास जो है हमारे दो या दो से ज़्यादा रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप होते हैं, और इस पॉलीमराइजेशन के प्रोसेस में हमारा कोई स्मॉल मॉलिक्यूल भी एलिमिनेट होता है, जैसे एच टू ओ है, एच सी एल है, इस तरह का। ये एग्जाम्पल है। एडिपिक एसिड हमारा हेक्सामिथाइलिन डायमीन के साथ मिलके नायलॉन सिक्स सिक्स बनाता है। इसमें क्या होता है, कभी-कभी ये, कभी इसमें क्या है हमारा एक रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप तो एडिपिक एसिड के पास है सी ओ एच ग्रुप, और एक reactive functional group hexamethylene diamine के पास है एन एच टू ग्रुप। इसमें कभी-कभी क्या होता है, दोनों रिएक्टिव ग्रुप जो है एक ही, एक ही मोनोमर के अंदर आ जाते हैं, तो उस केस में जो है सेल्फ कंडेंसेशन हो जाता है मोनोमर्स में। ये हमारा एग्जाम्पल है गामा एमिनोकैप्रोइक एसिड का, इसमें पॉली कंडेंसेशन हो रहा है अमीनो एसिड का, तो इस, इसमें हमारे दोनों रिएक्टिव फंक्शनल एक ही मोनोमर के अंदर है। नेक्स्ट, कोपोलीमराइजेशन। कोपोलीमराइजेशन क्या है? Polymerization of two or monomeric species together. दो या दो से ज़्यादा मोनोमेरिक स्पीशीज का जब पॉलीमराइजेशन होता है उसे हमने कहा कोपोलीमराइजेशन। जैसे हमारा स्टायरीन और ब्यूटाडाइन के रिएक्शन से ये हमारी रबर बनी, स्टायरीन ब्यूटाडाइन रबर, जो है ब्यूना एस कहते हैं इस रबर को, तो ये हमारी रबर बनी। तो ये एग्जाम्पल है हमारा कोपोलीमराइजेशन का। अब कोऑर्डिनेशन पॉलीमराइजेशन, कोऑर्डिनेशन पॉलीमराइजेशन क्या है? These polymerization reactions are catalyzed by Ziegler Natta catalyst. इस ये रिएक्शंस जो होते हैं उन्हें जो उनमें कैटलिस्ट क्या यूज करते हैं, जिगलर नाटा कैटलिस्ट। और ये जिगलर नाटा कैटलिस्ट बनता कैसे है? ये ट्राइथाइल एल्यूमिनियम और टाइटेनियम हैलाइड का के रिएक्शन से ये हमारा जिगलर नाटा कैटलिस्ट बनता है। ये इसका स्ट्रक्चर है। जो इसमें हमारा जो ये कॉम्प्लेक्स है, ये इसमें जो है ये टाइटेनियम जो है हमारा हेक्सावेलेंट होता है, जो हेक्सावेलेंट टाइटेनियम हमारा ये तो टेट्रावेलेंट होता है या हेक्सावेलेंट होता है। T I C L four में वो टेट्रावेलेंट है, यहाँ हेक्सावेलेंट है। अब इसकी जो छठी कोऑर्डिनेशन साइट है वो खाली है, इसकी इसी साइट के थ्रू ये हमारा जो है पॉलीमराइजेशन का जो है रिएक्शन शो करेगा। अब ये भी हमारा तीन स्टेप में होता है। फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, जो एल्कीन का पाई क्लाउड है, the pi cloud of alkene overlap with an empty orbital of titanium. ये जो हमारा एल्कीन मॉलिक्यूल है वो इस एम्प्टी कोऑर्डिनेशन साइट के थ्रू ही प्रोसीड अप करेगा और आपका ये देखिए ये रिएक्शन में ये हमारा जो है एल्कीन मॉलिक्यूल ने इस एम्प्टी कोऑर्डिनेशन साइट के थ्रू अप्रोच किया और फिर क्या होता है, ये अपने आप को इस टी आई और सी बॉन्ड के बीच में इंसर्ट कर लेता है। अप्रोच यहाँ से करेगा और यहाँ अपने आप को अटैच कर लेगा और ये छठा कोऑर्डिनेशन साइट फिर से खाली हो जाएगा। तो इसमें क्या हमारा इंट्रामोलिकुलर रीअरेंजमेंट रिएक्शंस होते हैं जिससे हमारा वैकेंट साइट फिर से रीजनरेट हो जाता है। प्रोपागेशन के स्टेप में अगेन जो है हमारा जो एल्कीन मॉलिक्यूल है वो फिर एम्प्टी कोऑर्डिनेशन साइट के थ्रू प्रोसीड जो है अप्रोच करेगा और फिर अपने आप को यहाँ इंसर्ट कर लेगा। इसी तरह से रिएक्शन प्रोसीड अप होता रहता है। अब टर्मिनेशन स्टेप में क्या होता है, ये एच एक्स मॉलिक्यूल से एक प्रोटॉन लेके और ये हमारी पॉलीमर चेन अलग हो जाती है और इस जो ये हमारी जो ये वाली कोऑर्डिनेशन साइट है इस पे हमारा एक्स मॉलिक्यूल हेलोजन मॉलिक्यूल आ जाता है, तो ये रिएक्शन हमारा इस तरह से रुक जाता है। अब एडिशन पॉलीमराइजेशन और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में क्या डिफरेंस होता है? एडिशन पॉलीमराइजेशन में हमारी कोई बाय प्रोडक्ट नहीं बनती, दूसरी तरफ जो है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में जनरली बाय प्रोडक्ट बनती है। एडिशन पॉलीमराइजेशन से थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर्स बनते हैं और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से दोनों पॉलीमर बनते हैं, थर्मोसेटिक भी और थर्मोप्लास्टिक भी। एडिशन पॉलीमराइजेशन में हमें एक मोनोमर के अंदर डबल बॉन्ड की रिक्वायरमेंट होती है, दूसरी तरफ कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में मोनोमर के पास आपके जो है दो या दो से ज़्यादा रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होने चाहिए। अब जो एडिशन पॉलीमराइजेशन है इस पे जो चेन की ग्रोथ होती है वो केवल एक ही सेंटर पे एक्टिव होती है। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में वो चेन दोनों तरफ से एक्टिव रहती है, चूंकि उसके दोनों तरफ जो है हमारे फंक्शनल ग्रुप है, इस वजह से जो चेन की ग्रोथ है वो दोनों तरफ एक्टिव होती है। एडिशन पॉलीमराइजेशन से हाई मॉलिक्यूलर वेट पॉलीमर बनते हैं, दूसरी तरफ कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में क्या होता है कि मॉलिक्यूलर मॉलिक्यूलर वेट जो है पॉलीमर्स का वो धीरे धीरे बढ़ता है जैसे उसके साथ आपके मोनोमर्स अटैच होते रहते हैं। ये था हमारा आज का टॉपिक। Thank you.